अस्सलाम वालेकुम कुक विद ज़ोया के किचन में आप सभी का स्वागत है। आज मैं आप लोग के लिए लेकर आई हूँ Ramzan special grocery shopping haul. ये वीडियो आप देखेंगे तो आपको आइडिया मिलेगा कि आप भी Ramzan में क्या क्या चीज़ें ख़रीद कर ला सकते हैं। तो चलिए इसे देखना स्टार्ट करते हैं। तो मैं यहाँ पे सबसे पहले आपको दिखाती हूँ बेसन, जो कि है गुड लाइफ का। ये मैं फ़र्स्ट टाइम यूज़ कर रही हूँ गुड लाइफ का, इंशाअल्लाह अच्छा होगा। तो ये वन के जी का पैक है और Ramzan में तो बेसन की सख्त ज़रूरत पड़ती है। तो मैं यहाँ पे चार पैक ली हूँ वन वन के जी का। तो यहाँ पे देखिए हो गया फोर पैक बेसन हमारा। इसके बाद मैं आपको दिखाती हूँ मैदा, जो कि मुझे मिला है buy one get one free और इसकी क्वालिटी भी बहुत अच्छी है। ये वन के जी का पैक है और ये buy one get one free है। तो मैं यहाँ पे टू के जी जो है मैदा लेकर आई हूँ। ये भी Ramzan में ज़रूरत पड़ता है। उसके बाद है यहाँ पे गुड लाइफ का ही है काला चना। तो ये भी Ramzan में हर किसी के घर में काला चना बनता ही है। तो ये भी है दो पैक है वन वन के जी का। इसके बाद मैं यहाँ पे लेकर आई हूँ ऑयल, संडे है ये, जो कि वन लीटर पैक है। फ़िलहाल मैं अभी सिर्फ दो पैक लेकर आई हूँ। इतने में तो Ramzan में कुछ होने वाला नहीं है, हमें और लाना ही पड़ेगा, लेकिन फ़िलहाल अभी ये सिर्फ दो पैक है। गुड लाइफ का यहाँ पे मटर है, सफ़ेद मटर, ये है हाफ़ हाफ़ के जी का, तो इसे भी मैं दो पैक लेकर आई हूँ। यहाँ पे है उड़द दाल, ये भी गुड लाइफ का है, ये हाफ़ के जी है, इसका भी Ramzan में ज़रूरत पड़ेगा इंशाअल्लाह। यहाँ पे है मिक्स दाल, ये नॉर्मली हम घर के लिए लेकर आए हैं। ये कुछ Ramzan स्पेशल नहीं है, बस ऐसे ही हम घर में नॉर्मली इसे पकाते हैं क्योंकि ये दाल बहुत मज़े का लगता है। और ये देखिए यहाँ पे है शुगर, ये भी गुड लाइफ का है। तो मैं ये तीन पैक लेकर आई हूँ वन वन के जी का, और ये मुझे मिला है नाइन रुपीज़ पर के जी। तो मैं तीन पैक लेकर आई हूँ। यहाँ पे है काबुली चना, ये हाफ़ के जी का पैक है और इसकी भी क्वालिटी बहुत अच्छी है। टाटा सॉल्ट जो हर किसी के घर में यही यूज़ होता है। और यहाँ पे है मैगी, ये नॉर्मली हम घर के लिए लेकर आए हैं। यहाँ पे है प्रवीण का अचार, मिक्स पिकल है ये, ये भी इसकी भी क्वालिटी बहुत अच्छी है, बहुत मज़े का अचार है। लिज्जत पापड़, ये सारी चीज़ें हम घर के लिए लेकर आए हैं। अब इसके बाद मैं आपको बताती हूँ कि ये मैं एक तीन जार लेकर आई हूँ जो कि है नाइन्टी नाइन रुपीज़ में ओनली। और आप देख पा रहे हैं बहुत ही खूबसूरत ये जार है और इसकी क्वालिटी भी बहुत अच्छी है। इसका जो लीड है ये भी बहुत अच्छा है। उसके बाद मैं यहाँ पे लेकर आई हूँ मायोनीज़, जो कि था buy one get one free और इसकी भी क्वालिटी बहुत अच्छी है, लेकिन मैं सिर्फ एक पैक ही लेकर आई हूँ और ये मुझे मिला है फिफ्टी रुपीज़ में। गोवर्धन घी है, ये भी Ramzan में ज़रूरत पड़ेगा इंशाल्लाह। उसके बाद यहाँ पे अमूल का बटर है, मोस्टली हम अमूल का ही प्रोडक्ट ज़्यादा यूज़ करते हैं। यहाँ पे अमूल पिज़्ज़ा चीज़ है, इसका भी इस्तेमाल Ramzan में होगा। इसके बाद यहाँ पे है कुछ मसाले, जैसे कि सुहाना का है चिकन तंदूरी मसाला और यहाँ पे है सुहाना का ही चाट मसाला, ये भी buy one get one free है। कश्मीरी लाल मिर्च है और इसके बाद है सुहाना का छोले मसाला। और जब आप चना बनाएं तो उसमें ज़रूर ये डालें, बहुत मज़े का लगता है। जी, यहाँ पे देखिए चिकन मसाला है, ग्रेवी वगैरह में हम इसमें ऐड कर सकते हैं। और यहाँ पे गरम मसाला है जो कि टाटा संपन्न का है। उसके बाद सुहाना का मीट मटन मसाला है। अगर आप मटन बनाते हैं तो उसमें ज़रूर ये डालें। उसके बाद बारी आती है चाइनीज़ आइटम बनाने की, जो कि है यहाँ पे शेज़वान दो अलग अलग ब्रांड का मैं लेकर आई हूँ। यहाँ पे डार्क सोया सॉस है और ये चिंग्स का है। और यहाँ पे है रेड चिली सॉस और ये सुरभि का है, कोई सुरभि ब्रांड का है जो कि मैं फ़र्स्ट टाइम लेकर आई हूँ। यहाँ पे ग्रीन चिली है, ये भी सुरभि का है। इंशाअल्लाह ये भी अच्छा ही होगा, Ramzan की नीयत से लेकर आए हैं तो सब अच्छा ही होगा। उसके बाद है टोमेटो केचप और रूह अफ़ज़ा। तो आप रूह अफ़ज़ा का शरबत Ramzan में लाजमी पिए, जो कि पेट के लिए बहुत ठंडक रहता है। और यहाँ पे है the laughing cow का चीज़ का स्लाइस, तो मैं इसी तरीके का दो पैक लेकर आई हूँ। इसका प्राइस है वन फिफ्टी फाइव और मुझे मिला है ये सिर्फ़ और सिर्फ एक सौ सोलह रुपये में। उस पर भी मुझे बहुत अच्छा डिस्काउंट मिल गया है। तो ये रहा हमारा Ramzan grocery shopping। उम्मीद करती हूँ कि आप सभी को ये वीडियो ज़रूर पसंद आएगा और आपको एक आइडिया मिलेगा कि आपको Ramzan में क्या क्या चीज़ें बाय करना है। तो इंशाअल्लाह फिर आपसे मिलूँगी Ramzan की किसी नेक्स्ट रेसिपी के साथ। जब तक दुआ में याद रखिए और चैनल पे पहली बार आए हैं तो फटाफट से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करिए, दुआ में याद रखिए। अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।